अब हम इलेक्ट्रोलिसिस को जानने से पहले इलेक्ट्रोलिटिक सेल को पुनः एक बार देख लेते हैं। विद्युत अपघटनी सेल किसे कहते हैं? तो आप सभी विद्युत रासायनिक सेल से परिचित हो चुके हैं। विद्युत अपघटनी सेल में क्या होगा? विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होगी। यहाँ पर विद्युत ऊर्जा देने पर रासायनिक क्रिया होगी। तो यहाँ यह एक नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगा, जहाँ डेल्टा जी यानी मुक्त ऊर्जा में जो परिवर्तन है वो यहाँ पर पॉजिटिव होगा, ई सेल की वैल्यू है वो यहाँ पर निगेटिव होगी। तो इलेक्ट्रोलिटिक सेल में प्रायः देखा गया है कि एक ही बीकर में यदि हम कैथोड और एनोड दोनों लेते हैं और उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट या विद्युत अपघट्य लेते हैं, तो यहाँ जो कैथोड होता है और एनोड होता है उस पे चिन्ह के बारे में यदि देखें तो कैथोड पर निगेटिव चार्ज और एनोड पर पॉजिटिव चार्ज होगा और वैसी ही क्रिया होगी जैसे विद्युत रासायनिक सेल में होती है कि कैथोड पर अपचयन होता है और एनोड पर ऑक्सीकरण होता है। यहाँ पर लवण सेतु की आवश्यकता नहीं होती है। तो मुख्य जो अंतर है वो यही होगा कि यहाँ एक ही पात्र में हम दोनों चीज़ों को ले सकते हैं, इलेक्ट्रोड एनोड भी ले सकते हैं, कैथोड भी ले सकते हैं। तो जो इलेक्ट्रोलाइट होता है, जैसे NaCl यदि हम लें, NaCl जो इलेक्ट्रोलाइट है वो यहाँ पर मॉल्टन स्टेट में भी एक इलेक्ट्रोलाइट की तरह बिहेव करेगा और सॉल्यूशन स्टेट में भी वो इलेक्ट्रोलाइट की तरह बिहेव करता है। यहाँ पर हम NaCl के का जो विद्युत अपघटन है उसको देख लेते हैं। इसके लिए हमने एक बीकर लिया जिसमें दो अलग-अलग यहाँ इलेक्ट्रोड लेते हैं। एक इलेक्ट्रोड यहाँ प्लेटिनम का है, दूसरा भी प्लेटिनम का है, लेकिन यहाँ पर एक प्लेटिनम का जो इलेक्ट्रोड है वो कैथोड की तरह कार्य कर रहा है और जो दूसरा प्लेटिनम का इलेक्ट्रोड है वो यहाँ पर एनोड की तरह कार्य करता है। इसे हम एक बैटरी से जोड़ देते हैं। तो यहाँ जो निगेटिव टर्मिनल होता है वहाँ पर इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा है। इसका यही अर्थ होगा कि वहाँ इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो जो है वो दूसरी तरफ होने लगता है। तो इस तरह कैथोड पर हम देखते हैं कि कैथोड के सरफेस पर पूरा इलेक्ट्रॉन जो है वो फैल जाता है। जो मॉल्टन स्टेट में सोडियम आयन है वह कैथोड की तरफ जाएगा और कैथोड में से प्राप्त जो इलेक्ट्रॉन है उसे ग्रहण करता है। तो यहाँ पर जो सोडियम आयन है वह इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है और सोडियम सॉलिड में परिवर्तित होता है। तो यहाँ हमने देखा कि कैसे अपचयन की क्रिया हुई और यह अपचयन की क्रिया जो है वो कैथोड पर होती है। दूसरी ओर हम लेते हैं एनोड। तो एनोड पर ऑक्सीकरण की क्रिया होती है। Cl माइनस जो मॉल्टन स्टेट में NaCl के विघटन से प्राप्त हुआ था, वही Cl माइनस जैसे ही एनोड की तरफ जाता है तो वह अपना इलेक्ट्रॉन वहाँ पर दे देता है। तो Cl से जब इलेक्ट्रॉन निकलता है तो Cl minus is equal to half Cl two plus E minus. तो यहाँ पर क्लोरीन गैस प्राप्त होती है। तो जैसे एनोड पर ऑक्सीकरण की क्रिया हुई क्योंकि यहाँ इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, एनोड पर ऑक्सीकरण हुआ और कैथोड पर अपचयन हुआ। कैथोड पर अपचयन से जो सोडियम आयन है वह सोडियम सॉलिड में परिवर्तित होता है और एनोड पर क्लोराइड माइनस है, वह क्लोरीन गैस में परिवर्तित होती है। यहाँ हमने देखा कि कैसे एनोड पर ऑक्सीकरण और कैथोड पर अपचयन की क्रिया हुई, अर्थात दोनों ही रिएक्शन एक साथ हो रहा है। तो इसे हम कह सकते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया। तो रेडॉक्स अभिक्रिया को आप देखिए ऐसे लिख सकते हैं एक साथ, Na plus plus electron is equal to Na solid. इसी तरह से Cl minus is equal to half Cl two plus electron. तो यदि दोनों रिएक्शन को हम कंबाइन करेंगे तो नेट सेल रिएक्शन जो प्राप्त होगा NaCl is equal to Na solid plus half Cl two gaseous state में। तो यहाँ पर यह एक रेडॉक्स अभिक्रिया है, अस्वतः अभिक्रिया है, जिसके लिए डेल्टा जी की वैल्यू पॉजिटिव होती है। जब स्वतः अभिक्रिया होती है तो डेल्टा जी की वैल्यू निगेटिव होती है। अब आप देखिए कि विद्युत अपघटन को हम कैसे और सारे एप्लीकेशंस में यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इसको हमने पहले भी एक बार पढ़ा है कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग कैसे की जाती है। जैसे मान लीजिए कि हमें एक आयरन के स्पून को चांदी का बनाना है या चांदी की चम्मच में उसे परिवर्तित करना है। यहाँ जो हम आयरन का स्पून लेंगे उससे कैथोड बनाएंगे और शुद्ध जो चांदी है उसका हम एनोड बनाएंगे। जिस भी धातु का परत दूसरे धातु पर चढ़ाना होता है उसी धातु के लवण का सॉल्यूशन लेंगे जो कि इलेक्ट्रोलाइट की तरह कार्य करेगा। इसे हम एक बैटरी से जोड़ देंगे और इस प्रकार इसमें ऑक्सीकरण की क्रिया स्टार्ट होगी। तो ऑक्सीकरण की क्रिया सबसे पहले जो शुद्ध चांदी का जिसे हमने एनोड के रूप में लिया है वहाँ ऑक्सीकरण की क्रिया होगी। तो Ag से Ag plus plus electron. इसी के साथ यहाँ पर जो हमने विद्युत अपघट्य लिया है सिल्वर नाइट्रेट का, तो वह यहाँ पर Ag plus एवं NO3 minus state में है। तो Ag plus electron ग्रहण करता है और Ag में परिवर्तित होने लगेगा। तो ये जो Ag में परिवर्तन हो रहा है यही Ag इस लोहे की चम्मच में जाकर डिपॉजिट होने लगता है। तो धीरे-धीरे हम देखते हैं कि यह क्रिया लगातार चलती रहती है और पूरी जो लोहे की चम्मच जिसे हमें चांदी का बनाना है वह कैसे चमचमाते हुए चम्मच के रूप में परिवर्तित हो गई। तो ऐसे किसी भी धातु की हम प्लेटिंग कर सकते हैं दूसरे धातु की सहायता से, तो इसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। अब हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग की क्रिया को एक क्रियाकलाप के माध्यम से सीखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि इसके लिए क्या-क्या चीज़ें आवश्यक है। सोडियम क्लोराइड, जल, 9 वोल्ट की बैटरी जिसकी प्लेटिंग करनी है तो इस रूप में हमने सेफ्टी पिन लिया है और एक सोर्स कॉपर वायर लिया है क्योंकि इसके माध्यम से ही हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग की क्रिया को समझेंगे। सबसे पहले देखते हैं जल। जल उदासीन है, जैसे ही हम इसमें सोडियम क्लोराइड डालते हैं तो सोडियम क्लोराइड डालने पर अब यह आयनिक विलयन बन जाता है, क्योंकि सोडियम क्लोराइड से सोडियम प्लस एवं क्लोराइड आयन Cl minus के रूप में इसमें विघटित हो गया। तो अब यह जल एक आयनिक विलयन की तरह कार्य करने लगता है। सोर्स कॉपर वायर को हमने धन टर्मिनल से जोड़ा है और जिसकी प्लेटिंग करनी है उसे हमने ऋण टर्मिनल से जोड़ा है। अब इन दोनों को हम इस बीकर में रखते हैं जिसमें हमने सोडियम क्लोराइड लिया हुआ है, और ध्यान आप रखेंगे कि दोनों एक दूसरे से टच नहीं होना चाहिए। यहाँ सोर्स के रूप में हमने कॉपर वायर लिया है और जिसकी प्लेटिंग करनी है तो हमने सेफ्टी पिन लिया है। पाँच मिनट बाद हम देखेंगे कि क्या परिवर्तन हुआ है। पाँच मिनट बाद हुए परिवर्तन को देखेंगे। इसमें देखिए जो NaCl मिला हुआ जल है उसके रंग में भी कैसे परिवर्तन हुआ, क्योंकि यहाँ क्रिया प्रारंभ हो गई है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जो सेफ्टी पिन हमने लिया है जिसके ऊपर कॉपर की प्लेटिंग करनी है, तो इस सेफ्टी पिन के रंग में भी कैसे परिवर्तन हो गया है। यहाँ पर कॉपर की परत चढ़ गई है। जो ये सेफ्टी पिन है और इस सेफ्टी पिन के रंग में परिवर्तन को अगर आप तुलना करते हैं तो देखकर ही आपको समझ में आएगा कि इसमें किस तरह से प्लेटिंग हुई है। इलेक्ट्रोप्लेटिंग की क्रिया को समझ सकते हैं। यहाँ पर हमने सेफ्टी पिन में हुए रंग परिवर्तन को देखा और इस आधार पर आप सिक्के में भी करके देख सकते हैं। जो भी आप जिसकी भी प्लेटिंग करनी होती है उसका सोर्स वायर लेना है और जिसके ऊपर प्लेटिंग करनी है उसे लगाना है। तो इस तरह से रंग में परिवर्तन को हम देख सकते हैं। इसी तरह से एक दूसरा एप्लीकेशन हम देखते हैं, रिफाइनिंग ऑफ मेटल। किसी भी मेटल को यदि हम शुद्ध करना चाहते हैं तो कैसे इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस हमें हेल्प करता है, उसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल हम देखेंगे कॉपर को शुद्ध करने के लिए। अशुद्ध कॉपर होता है उसका हमने बनाया एनोड, इसी तरह से जो शुद्ध कॉपर है उसका हमने बनाया कैथोड, और दोनों को ही कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में रखते हैं। विद्युत धारा जैसे ही इसमें प्रवाहित की जाएगी तो जो अशुद्ध कॉपर है जो कि यहाँ पर एनोड है उसमें ऑक्सीकरण की क्रिया प्रारंभ होगी। तो आप सभी अच्छे से जानते हैं कि ऑक्सीकरण की क्रिया में इलेक्ट्रॉन निकलता है, तो कॉपर में से इलेक्ट्रॉन निकलेगा और कॉपर टू प्लस बनेगा और साथ ही साथ दो इलेक्ट्रॉन निकलता है।
इस सॉल्यूशन में जो विद्युत अपघट्य है कॉपर सल्फेट, वहाँ पर कॉपर सल्फेट दो आयनों में विभक्त है, कॉपर टू प्लस और सल्फेट टू माइनस। तो ये जो कॉपर टू प्लस है वह इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा और कॉपर धातु में परिवर्तित होगा। ये जो कॉपर धातु है वो अशुद्ध जो कॉपर का इलेक्ट्रोड है वहाँ जाकर डिपॉजिट होने लगेगा। जो शुद्ध इलेक्ट्रोड है कॉपर की वह मोटी होने लगती है और जो अशुद्ध इलेक्ट्रोड है कॉपर की वह धीरे-धीरे क्षय होने लगती है, यानी इसका भार जो है कम होने लगता है और कैथोड जिसका बना हुआ है उस कॉपर के इलेक्ट्रोड का भार धीरे-धीरे बढ़ने लगता है। यहाँ हम देखते हैं कि जहाँ अशुद्ध कॉपर लिया गया है उसके नीचे कुछ जो अक्रियाशील धातुएं हैं वो भी हमें प्राप्त होती हैं। कीमती धातुएं जैसे सोना, चांदी, प्लेटिनम, ये भी हमें नीचे प्राप्त होती हैं। जैसे जैसे ऑक्सीकरण की क्रिया प्रारंभ होती है और नीचे की तरफ हमें एनोड पंख या एनोड मड प्राप्त होता है जिसमें बहुत सारी कीमती धातुएं भी प्राप्त होती हैं, प्लेटिनम, गोल्ड और सिल्वर। तो इस तरह से हमने देखा कि कैसे कॉपर को शुद्ध किया गया इस इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस के आधार पर। विद्युत अपघटन से प्राप्त होने वाले जो उत्पाद हैं उनको प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक होंगे। तो आप सभी विद्युत अपघटन के प्रोसेस को समझ चुके हैं। तो इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, इलेक्ट्रोड होता है, विद्युत अपघट्य होता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इलेक्ट्रोडों की प्रकृति। तो इलेक्ट्रोड जो है वो दो प्रकार के होते हैं, अक्रिय इलेक्ट्रोड और सक्रिय इलेक्ट्रोड। आपने देखा है कि अक्रिय इलेक्ट्रोड प्रायः प्लेटिनम का बनता है या गोल्ड का बनता है या ग्रेफाइट का भी रहता है। यहाँ पर जो अक्रिय इलेक्ट्रोड होते हैं उसमें ऑक्सीकरण अपचयन की क्रिया तो होती है या उसके लिए वह सतह तो प्रदान करेगा, लेकिन स्वयं उस रेडॉक्स अभिक्रिया में पार्टिसिपेट नहीं करता है। जो सक्रिय इलेक्ट्रोड होते हैं वो ऑक्सीकरण और अपचयन के लिए सतह भी प्रदान करते हैं और स्वयं उस अभिक्रिया में भाग भी लेते हैं, जैसे कि कॉपर का इलेक्ट्रोड है। तो यहाँ पर जो दोनों इलेक्ट्रोड की प्रकृति है वह भी बहुत अधिक प्रभावित करती है कि विद्युत अपघटन में किस प्रकार के उत्पाद हमें प्राप्त होंगे। दूसरा हम देखते हैं मानक अपचयन विभव यानी ई ज़ीरो की वैल्यू के आधार पर भी जो विद्युत अपघटन के उत्पाद है वो भी प्रभावित होते हैं। जो भी पदार्थ यहाँ पर लिया जा रहा है ऑक्सीकारक या अपचायक, तो उसमें जो ई ज़ीरो की वैल्यू है जो हमने सक्रियता श्रेणी में पढ़ी हुई है कि ई ज़ीरो का मान ऊपर से नीचे आने पर बढ़ता जाता है, तो उस आधार पर भी विद्युत अपघटन के जो उत्पाद हैं वह भी उसे प्रभावित करता है ई ज़ीरो का मान। इसी तरह से विद्युत अपघटन में जो सॉल्यूशन यूज़ किया जा रहा है उस सॉल्यूशन की सांद्रता कैसी है, तो अगला बिंदु है यहाँ पर विद्युत अपघटनी विलयन की सांद्रता।
तो किसी भी विद्युत अपघट्य का सॉल्यूशन जो कि सांद्र अवस्था में है या तनु है, पिघली अवस्था में है, ये चीज़ें भी प्रभावित करती हैं विद्युत अपघटन में किस प्रकार के उत्पाद हमें प्राप्त होंगे। अगला बिंदु है यहाँ पर कि कुछ ऐसे भी इलेक्ट्रोड अभिक्रियाएं होती हैं निम्न वोल्टेज पर धीमी गति से होती हैं। जैसे जैसे यहाँ पर अतिरिक्त विभव दिया जाएगा वैसे वैसे यह इलेक्ट्रोड अभिक्रिया होने लगती है। ये सारे जो बिंदु हैं वह विद्युत अपघटन में प्राप्त होने वाले उत्पादों को प्रभावित करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर उदाहरण लेंगे कि एक अक्रिय इलेक्ट्रोड है जैसे कि प्लेटिनम। तो प्लेटिनम की उपस्थिति में यदि पिघले हुए मॉल्टन स्टेट में जो सोडियम क्लोराइड है उसका विद्युत अपघटन कराया गया, जैसा हमने देखा था अभी, तो यहाँ पर हमें जो NaCl है उसका विघटन हुआ, वो देखा हमने कि NaCl विघटित होकर Na plus एवं Cl minus बनाता है। तो कैथोड पर Na plus plus electron is equal to sodium, तो Na plus ion यहाँ सोडियम सॉलिड में चेंज होता है और दूसरी तरफ जो एनोड है वहाँ पर टू सी एल माइनस इलेक्ट्रॉन त्याग कर सी एल टू गैस में परिवर्तित होता है। दूसरा उदाहरण हम लेते हैं सोडियम क्लोराइड का सांद्र विलयन लेते हैं यहाँ पर। तो इसका जब विद्युत अपघटन कराया जाएगा और इलेक्ट्रोड यहाँ पर हम अक्रिय ही लेते हैं, अक्रिय इलेक्ट्रोड में हम जनरली प्लेटिनम का इलेक्ट्रोड ही यूज़ कर रहे हैं, तो अक्रिय इलेक्ट्रोड का प्रयोग किए तो यहाँ पर हमें कैथोड में दो चीज़ें प्राप्त हुई, सोडियम आयन से सोडियम सॉलिड, साथ ही साथ जो जल है एच टू ओ है, तो यहाँ पर two H two O plus दो electron is equal to H two plus two O H minus. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कैथोड पर सोडियम भी प्राप्त हुआ और कैसे यहाँ पर जो हाइड्रोजन गैस है वो भी प्राप्त हुई। अगला हम देखेंगे एनोड पर क्या होगा। तो एनोड पर टू सी एल माइनस, anode है तो ऑक्सीकरण होगा, तो टू सी एल माइनस से इलेक्ट्रॉन निकला तो यहाँ पर सी एल टू गैस बना और दो इलेक्ट्रॉन निकल गया। दूसरी ओर यदि एच टू ओ लेंगे तो H two O is equal to half O two plus two H plus plus two electron. तो चूंकि इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, ऑक्सीकरण की क्रिया हो रही है, तो यहाँ पर सांद्र NaCl विलयन लिया गया विद्युत अपघट्य के रूप में। अक्रिय इलेक्ट्रोड ले प्लेटिनम और उसके प्रेजेंस में जलीय कॉपर सल्फेट का विद्युत अपघटन कराया गया तो क्या-क्या चीज़ें प्राप्त होती हैं। तो यहाँ जलीय कॉपर सल्फेट लिया गया है, कैथोड पर चूंकि अपचयन की क्रिया ही होगी और जो कॉपर टू प्लस है वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है और कॉपर धातु में परिवर्तित हुआ। दूसरी ओर कैथोड पर ही जो जल है टू एच टू ओ, जल का जो अणु है वह भी दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है यहाँ पर और हाइड्रोक्साइड आयन बनता है। अब दूसरी ओर एनोड पर ऑक्सीकरण की क्रिया होगी, एच टू ओ है एनोड पर, वह परिवर्तित होता है half O two plus two H plus plus electron, मतलब यहाँ ऑक्सीकरण की क्रिया हो रही है। यहाँ पर एनोड पर ऑक्सीजन गैस हमें प्राप्त हुई।
अगला एग्जाम्पल हम देखते हैं क्रियाशील इलेक्ट्रोड कॉपर की उपस्थिति में यदि कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन का विद्युत अपघटन कराया जाता है तो क्या चीज़ें प्राप्त होती हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कैथोड पर अपचयन की क्रिया हुई, copper two plus plus two electron is equal to copper. दूसरा क्या प्राप्त हो रहा है, two H two O plus two electron is equal to H two plus two O H minus. अगला हम देख रहे हैं एनोड। एनोड पर ऑक्सीकरण की क्रिया होगी तो एनोड पर ऑक्सीकरण की क्रिया से कॉपर से दो इलेक्ट्रॉन निकला, कॉपर टू प्लस बना और दो इलेक्ट्रॉन। इसी तरह से जो एच टू ओ है, एच टू ओ विघटित हो रहा है तो half O two plus two H plus plus two electron. तो चूंकि यहाँ भी ऑक्सीकरण की क्रिया हो रही है तो आपने देखा कि कैसे जो क्रियाशील इलेक्ट्रोड है कॉपर और उसको जलीय विलयन यूज़ किया गया है कॉपर सल्फेट का, तो हमें कॉपर का कॉपर टू प्लस में ऑक्सीकरण देखने को मिलता है और जो विलयन में present copper two plus ion है वो किस तरह से इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है यानी अपचयन की क्रिया होती है और वह धातु में परिवर्तित होता है यानी कैथोड पर उसका जमाव होने लगता है। तो इस तरह से हमने जाना कि अगर सक्रिय इलेक्ट्रोड है और अक्रिय इलेक्ट्रोड है तो विद्युत अपघटन से प्राप्त होने वाले जो उत्पाद है या जो विद्युत अपघट्य की सांद्रता है वह कैसे इन उत्पादों के उत्पन्न होने को प्रभावित कर सकती है।
विद्युत अपघटन से उत्पाद कैसे कैसे प्राप्त होते हैं उसके कुछ उदाहरण हम देख लेते हैं। निम्नलिखित में से प्रत्येक के लिए विद्युत अपघटन से प्राप्त उत्पाद क्या होंगे? तो पहला प्रश्न है कि प्लेटिनम इलेक्ट्रोडों के साथ सिल्वर नाइट्रेट का जलीय विलयन। तो प्लेटिनम के एनोड NO3 से जो है क्रिया नहीं करते हैं क्योंकि प्लेटिनम अक्रिय इलेक्ट्रोड है। कैथोड पर जो रिएक्शन होगा Ag plus plus electron is equal to Ag। Anode पर जो रिएक्शन है वो है OH minus is equal to OH plus E minus, तो four O H is equal to two H two O plus O two. तो इस अभिक्रिया में हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन गैस एनोड पर मुक्त होती है। दूसरा प्रश्न है प्लेटिनम इलेक्ट्रोडों के साथ सी you C L two का जलीय विलयन। तो प्लेटिनम चूंकि अक्रिय इलेक्ट्रोड है तो प्लेटिनम इलेक्ट्रोड के साथ सी you C L two के जलीय विलयन में कैथोड पर कॉपर टू प्लस आयनों का अपचयन होगा। तो ई ज़ीरो की वैल्यू जो है कॉपर के लिए वो अधिक होती है ई ज़ीरो वाटर की तुलना में। कैथोड पर कॉपर टू प्लस दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, अपचयन होगा तो कॉपर में परिवर्तित होगा। एनोड पर ऑक्सीकरण की क्रिया होगी तो C L minus is equal to C L plus E minus. तो यहाँ सी एल और सी एल मिलके सी एल टू गैस मुक्त होगी, तो एनोड पर क्लोरीन गैस मुक्त होती है।
अगला है सिल्वर इलेक्ट्रोडों के साथ सिल्वर नाइट्रेट का जलीय विलयन है। तो सिल्वर इलेक्ट्रोड के साथ AgNO3 के जलीय विलयन में Ag plus का कैथोड पर अपचयन होगा। कैसे होगा ये देखिए, चूँकि चांदी के लिए जो मानक अपचयन विभव का मान है वो जल के मानक अपचयन विभव के मान से अधिक होता है, तो कैथोड पर हम देखेंगे Ag plus जो है इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है और Ag में परिवर्तित हुआ, और एनोड पर Ag electron त्याग देता है और Ag plus में परिवर्तित होता है। Ag का एनोड NO3- minus से प्रभावित होता है और एनोड पर Ag घुलकर Ag plus ion बनाता है और Ag cathode पर जमा होता है।